बिहार में हुए जातिय जन्गन्ना के रिपोर्ट सर्वजनिक होने के बाद क्या ये भारती जन्तापाटी के गले के हड़ी बन गए अब इस बात को इसलिए हम बता रहे हैं कि जातिय जन्गन्ना रिपोर्ट आने के बाद जिस तरह से नितीश कुमार का सपोर्ट और बिहार का सपोर्ट होना सुरू हो गया है वो कही ने कहीं भारते जंतापाटी को परिशान जरूर कर रहा होगा आपको बता दें कि इस रिपोर्ट के आने के बाद बहुत सारी चीजें बदली है यहां तक कि कहा यह जा रहा है कि पूरी बाजी ही पलट दी है नितीश कुमार ने जातिये गंड़ना के रिपोर्ट को सब जनिक करके इसके साथ ही आपको बता दें कि जातिये गंड़ना के रिपोर्ट आने के साथ ही इस रिपोर्ट से सियासत भी तेज हो गई है जहां नितीश कुमार के सपोर्ट में आई एंडिया गठ बंधन के कई दल खड़े हैं तो वहीं आपको बता दें फिराहुल गांदी से लेकर के आम आदनी पार्टी और समाजवादी पार्टी ने सभी ने नितीश कमार के इस फैसले का स्वागत किया है और अब ये जातिये गणना का रिपोर्ट कहीं ने कहीं एक मील का पत्थर बनने की तरफ बड़ी तेजी से अग्रसर है तो ऐसे में क्या किया जा सकता है बिहार सरकार द्वारा लाए गए जातिये गणना रिपोर्ट के आधार पर जो चीजे सामने निकल करके आई हैं वो 2024 के चुनाव को काफी प्रभावित करने वाली हैं ऐसा लग रहा है और यही चेजी में बदलाव भी किया है हम आपको ऐसे आधा दर्जन बातों को बताने जा रहे हैं आधा दर्जन से ज़्यादा दलों के नितीश के सपोर्ट में उतरने की कहानी को बता रहे हैं और इस सपोर्ट ने कहीं न कहीं एक बात तो साफ कर दिया है कि सिर्फ आई एंडिया आईए गठ बंधन ही नहीं जो लोग अब तक इंडिया गठ बंधन के हिस्सेदार नहीं थे उसमें सामिल नहीं थे उनके सपोर्ट के आने का मतलब बहुत कुछ होता है हम लगतार आपको बता रहे हैं कि नितीश कुमार ने ऐसा तुरूप का पत्ता फेक दिया है जो कहीं न कहीं नितीश कुमार को बड़ी फाइदा पहुंचाने के तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है जाती है गंड़ना रिपोर्ट आने के बाद बिहार में अत्यांत पिशड़ा वर्ग पिशड़ा वर्ग 27 पर तिसद उनईश पिशड़ा ज्यादा अनुसुचित जाती है तो 1.68 पर तिसद अनुसुचित जाती है जन जाती है और इसके साथ साथ आपको बता दें कि सवर्णों के संख्या भी साहे 15 पर तिसद के आसपास है तो अकेले मुस्लिम समाज की बात क करें तो 19 पर तिसद से जादा है अब बिहार में जाती है गणना रिपोर्ट आने के बाद कई तरह की बाते सामने आ गई है जहां नितीश कुमार के सपोर्ट में कॉंग्रिस खड़ी है आम आदमी पार्टी खड़ी है समाजवादी पार्टी खड़ी है तो वहीं आपको ब पूरे खेल में नितीश कुमार ने एक ऐसी बाजी मार ली है जो बाजी नितीश कुमार को बहुत तेजी से आगे लेकर के बढ़ रही है आपको बता दें कि इसमें कई बयान है जो जानना बहुत जरूरी है और खास करके इन बयानों के साथ साथ ये भी जानना जरूरी है क इस रिपोर्ट के आने के बाद बदला क्या है राहुल गांधी ने जिस तरह से इस रिपोर्ट के आने के बाद जातिकत गरना जैसे ही पता चला OBC प्लस SC प्लस ST 84 प्रतिसत है किन सरकार के 90 सचीवों में सिर्फ 3 OBC है जो भारत सरकार के लिए चिंता जनक जरूर है और इन 5 फ साथ से उनका हक नहीं मिल पाया है ये एक बड़ी समस्या है और इस समस्या का निदान INDIA गठ बंधन अगर सत्ता में आती है तो करेगी इसके साथ साथ कॉंग्रेस के अन्य कई नेता चाहे वो जैराम रमेश हों या अन्य नेता हों हर तरह से UPA2 के तरज पर UPA3 कह लिए या INDIA गठ बंधन कर लिए उसमें पूरी तरह से वो अग हक हुकुग देने की बात करने लगे हैं लालू परसाद ने भी बंचित उपेक्षित के लिए नाजीर पेश करने वाला ये जातिये गणना रिपोर्ट बताया है तो वहीं तेजस्वी आदो ने कहा है कि बिहार में जा पानने सी बाते बता रहे हैं इसमें आम आदनी पार्टी का भी सपोर्ट आया है और आम आदनी पार्टी ने उनके नेता जो संजे सिंग है उन्होंने जैसे ही रिपोर्ट आया था वैसे ही अब ये बात कहनी शुरू कर दी थे कि ये रिपोर्ट और जातिये गणना उत्तर पहले सवण्ड विरादरी के लोग कहते थे कि आरक्षन वाले हैं और हम गैर आरक्षन वाले हैं अब तो आर्थिक अधार पर सवण्डों को भी आरक्षन देने की बात कही गई है लेकिन नयाय के लिए जातिये गरना जरूरी है इसके साथ सबसे महत्तों बात जो हम आपको ब इंडिये कठ बंधन में थे लेकिन नितीश कुमार के रिपोर्ट आने के बाद जातिये गरना के वो नितीश कुमार के सपोर्ट में आ गये हैं और मायावती जो की बीएसपी सुप्रीमों है उन्होंने खुसी जाहिर करते हुए कहा है कि देश की राजनिती उपेक्षित ब उन्होंने कहा है कि उपी सरकार को अब अपनी नियत और निती दोनों को साफ करके जनभावना और जनपेक्षा के अनुसार सुधार करके जातिये गणना रिपोर्ट लानी चाहिए और उसके तुरत सरवजनी भी करना चाहिए इसका सीधा मतलब है कि मायावती ने भी अपन आएंगे हम सबसे पहला काम यही कराएंगे क्योंकि हमें पता चल जाएगा कि किस जाती किस समाज के लिए हमें कौन से रणनिती योजना बनानी है इसके साथ ही आपको बता दें कि जीतान रमाजी जो की एंडिये गठ बंधन में तो हैं लेकिन उन्होंने इस रिपोर्ट का स अकमारी की जा रही है और नितीश कुमार से आगरा है कि राज्य में अबादी के प्रतिसत के हिसाब से सरकारी नौकरी अस्थानिये निकायों में आरक्षन लागू करें नितीश कुमार ने जब यह जाती है गणना के रिपोर्ट आई उसके बाद से सर्दलिये बैठक बु अब इन सारी बातों को ले करके जो हम लगतार कहते आ रहे हैं कि नितीश कुमार एक बार फिर से स्टार बन करके आए हैं एक बार फिर से वो कप्तान बन के आए हैं तो कहीं न कहीं नितीश कुमार नजर भी आ रहे हैं और यही कारण है कि भारतिये जंता पाठी के लिए और आधा दर्जन से जादा दल नितीश के सपोर्ट में आगे हैं इसमें से कई दल ऐसे हैं जो अब तक किसी भी गठवंधन का हिस्सा नहीं है ये बहुत बड़ी उपलब्दी है और नितीश कुमार इसके बाद आगे की रणनिती किस तर से बनाएंगे ये देखना दिल्चस अगर रगवापत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जोईन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद